हमारे चैनल Kitchen Manpritam Ki में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने किचन में बनाएंगे kalakand. Kalakand बनाने के लिए सबसे पहले हम दूध से छेने को अलग करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे डेढ़ लीटर दूध का यूज़ किया है। हमने यहाँ गाय का दूध लिया है, आप चाहे तो गाय या भैंस किसी के भी दूध का यूज़ कर सकते हैं। अब हम पहले इसे चूल्हे पर चढ़ाएंगे और इसे गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद हम इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। जब हमारा दूध अच्छे से उबलने लगे तब हम इसमें डालेंगे पहले एक चम्मच विनेगर। आप चाहे तो विनेगर की जगह नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने पहले एक चम्मच विनेगर डाला और इसे अच्छे से दूध में मिला लेंगे। अब हम फिर से एक चम्मच और विनेगर डालेंगे और इसे दूध में अच्छे से मिलाते हुए चलाएंगे। हम यहाँ गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि दूध अच्छे से फट सके। अब ये हमारे दूध से छेना अलग और पानी अलग हो चुका है, तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे, इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब रबड़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक लीटर दूध और लेंगे, साथ में लेंगे इलायची पाउडर, चीनी और केवड़ा वाटर। अब हम इस एक लीटर दूध को चूल्हे पर चढ़ा देंगे और इसे गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद हम इसमें भी उबाल आने देंगे पहले अच्छे से। हम यहाँ गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि दूध जल्दी से उबल सके। जब दूध में अच्छे से उबाल आ जाए तब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अब इधर हम अपने छेने को देख लेंगे, ये थोड़ा ठंडा हो चुका है तो हम इसे पहले छान लेंगे। इसके लिए हम एक बर्तन के ऊपर पहले छन्नी रखेंगे और इसके ऊपर फिर हम रखेंगे एक सूती कपड़ा। अब इस पे हम अपने छेने को डालते जाएंगे। हमने सारे छेने इसमें डाल दिए हैं। अब हम हाथों की मदद से कपड़े को उठा लेंगे और इससे सारे पानी को निचोड़ लेंगे। इधर हमारे दूध में अच्छे से उबाल आ रहा है। दूध के बर्तन में चारों साइड से मलाई जम रहा है, तो इसे हम निकालते हुए दूध में मिलाते जाएंगे ताकि दूध हमारा जल्दी से गाढ़ा हो सके। हम अपने दूध को यहाँ पे एक लीटर से सुखा करके ढाई सौ ग्राम तक रहने देंगे। हमारा दूध आधा से ज़्यादा सूख चुका है, लेकिन इसे हमें थोड़ा और सुखाना है। इधर हम अपने छेने को देख लेते हैं। हम अपने छेने को कपड़े से निकाल करके एक प्लेट में रख लेंगे और इसे हम अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। हमारा दूध से रबड़ी बन चुका है, तो इसमें डालेंगे इलायची पाउडर, साथ में डालेंगे चार से पाँच चम्मच चीनी। हमने यहाँ पे पाँच चम्मच चीनी का यूज़ किया है। अब दूध में इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और लगातार चलाते हुए हम चीनी को पहले अच्छे से घुलने देंगे। अब हम अपने छेने को अपने हाथों से अच्छे से पहले मैश लेंगे। हमने मैश लिया अच्छे से छेने को। तो अब हम गैस के फ्लेम को पहले लो कर लेंगे। हमारा दूध का रबड़ी अच्छा से बन चुका है, तो हम इसमें अपने छेने को डालेंगे। लो फ्लेम करने के बाद हम इसमें छेने को डाल देंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि हमारा दूध न फटे। हम गैस के फ्लेम को भी लो ही रखेंगे और लो रखते हुए हम चार मिनट के लिए इसे अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे।
इसमें जो दूध है वो फट सकता है, इसलिए हम गैस के फ्लेम को लो रखेंगे। हम इसे अच्छे से लगातार मिलाते हुए चलाते रहेंगे ताकि रबड़ी और छेना अच्छे से एक साथ मिल सके। हमारा कलाकंद का मिक्सचर अब अच्छे से तैयार हो चुका है। तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच केवड़ा वाटर। इसे भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारा कलाकंद का मिक्सचर अब अच्छे से बन करके तैयार है। तो अब हम एक ट्रे लेंगे जिसमें हम कलाकंद को जमाएँगे। तो इसमें हम लगाएँगे सबसे पहले एक चम्मच घी, इसे अच्छे से फैलाते हुए हम लगा लेंगे। आप चाहे तो इस ट्रे की जगह में कोई सा भी कंटेनर यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। हमने यहाँ पे स्टील के ट्रे का यूज़ किया है। अब हम इसमें अपने कलाकंद के मिक्सचर को डाल देंगे। हम इसे पूरी ट्रे में नहीं फैलाएँगे क्योंकि ये ट्रे ज़्यादा बड़ा है और हमारा कलाकंद का मिक्सचर थोड़ा कम है। तो हम आधे ही ट्रे में इसे लगाएँगे घी को और इसके ऊपर हम कलाकंद के मिक्सचर को डाल करके अच्छे से फैला लेंगे। हमने इसे एक बराबर करते हुए अच्छे से फैला लिया। अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़े कटे हुए पिस्ता और थोड़े कटे हुए बादाम। हम बादाम को पहले चारों साइड से अच्छे से फैलाते हुए डाल देंगे और इसके बाद हम पिस्ता को भी इसके ऊपर से चारों साइड से डाल देंगे। अब हम इसे लगभग एक घंटे के लिए इसे हम जमने देंगे। एक घंटे के बाद ये हमारा ठंडा भी हो चुका है और अच्छे से ये सेट हो चुका है। ये हमारे हाथों में नहीं लग रहा है तो ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसे चाकू की मदद से पीसेस में काट लेंगे। हम इसे कलाकंद का शेप देते हुए कट कर लेंगे। हमने इसे चारों साइड से कट कर लिया। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ये हमारा कलाकंद बन करके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे लाइक करना ना भूलें।